हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो दोस्तों, कल आप लोगों का एग्जाम है अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा का। तो आप सभी अभ्यर्थियों को दोस्तों All The Best. और अगर आप लोगों ने मेहनत करी हुई है, अच्छी तरीके से तैयारी करी हुई है, तो निश्चित ही दोस्तों आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। और आप लोग काफ़ी लंबे समय से इस एग्ज़ाम का वेट भी कर रहे थे और आयोग के द्वारा जब से नोटिफिकेशन जारी किया गया था तब से लेकर आज तक जो भी अभ्यर्थी सीरियसली तैयारी कर रहे थे, सिलेबस और पैटर्न के अकॉर्डिंग तैयारी कर रहे थे, तो उन अभ्यर्थियों को दोस्तों डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग बिल्कुल टेंशन फ्री होकर एग्जाम देने जाइए। कल आपका एग्जाम है, आप सभी अभ्यर्थियों को All The Best. ठीक है, तो आज की स्टूडियो में दोस्तों हम थोड़ा सा अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जिनका ये पाँचवां छठा एग्जाम्स होगा और कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी होंगे जिनका ये पहला एग्जाम्स होगा। तो सभी प्रकार के जो अभ्यर्थी हैं उन्हें पेपर में जाते समय या पेपर देते समय या जब भी वह जो क्वेश्चन पेपर है उसे सॉल्व करते हैं, बहुत सारी गलतियां वो लोग कर देते हैं। ठीक है, तो उन्हीं टॉपिक्स पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है, क्या-क्या चीज़ें आपको लेकर जानी है और कैसे आपको एग्जाम्स अटैम्प्ट करना है, क्या आपका सेफ स्कोर रह सकता है। इन सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो फिर से आप सभी लोगों को जिनका भी अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक परीक्षा का पेपर है, उन सभी अभ्यर्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं, All The Best दोस्तों। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, इसमें आपके दो Exam पेपर होने हैं। पहला Exam पेपर है हिंदी का जो कि सौ नंबर का है और दूसरा Exam पेपर है दोस्तों सामान्य अध्ययन का जो कि दो सौ नंबर का है। इसका सिलेबस दोस्तों स्पेसिफाइड सिलेबस था जिसमें मार्क्स को भी सेपरेट किया गया था कि कौन से टॉपिक से कितने मार्क्स आएंगे, तो उसी के अनुरूप आप लोगों ने तैयारी भी करी होगी। साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप सभी अभ्यर्थियों ने अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिए होंगे। आपके जो दो पेपर है उनकी टाइमिंग है, सुबह वाला जो पेपर है हिंदी का पहला पेपर होगा आपका, वह होगा नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक, और दूसरा जो सामान्य अध्ययन यानी कि जीएस वाला पेपर होगा दोस्तों वह होगा एक बजे से लेकर के चार बजे तक। ठीक है, तो उसी के साथ दोस्तों आपका Exam पेपर नौ बजे से है, तो आप लोग ये कोशिश कीजिएगा कि Exam सेंटर पे आप लोग आठ या आठ पंद्रह तक पहुंच जाएं। ठीक है, और साढ़े आठ तक एंट्री ले लें, क्योंकि दस मिनट पहले आपको फिर क्या होता है एंट्री आपकी बंद हो जाती है, इसलिए आपको निश्चित समय पर Exam सेंटर में पहुँचना है। अगर आपका Exam सेंटर किसी ऐसी जगह पर है जो आपके घर से दूर है या पहाड़ों में जो अभ्यर्थी होते हैं उनके Exam सेंटर थोड़ा सा दूर होते हैं, तो वह अभ्यर्थी यह कोशिश करें कि वो आज ही पहुंच जाएं या कल सुबह मॉर्निंग में आठ बजे तक अपने Exam सेंटर पर पहुंच जाएं। आपको Exam सेंटर Exam देते समय क्या-क्या लेके जाना है दोस्तों, अपना एडमिट कार्ड आपको लेकर जाना है। एडमिट कार्ड के साथ साथ दोस्तों आपको अपना आईडी कार्ड लेके जाना है। आईडी कार्ड में आप अपना आधार कार्ड, वोटर कार्ड कुछ भी लेकर जा सकते हैं। ठीक है, इसी के साथ दोस्तों बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जिनके फ़ोटो में थोड़ा सा दिक्कत होती है, तो वो अभ्यर्थी अपनी फ़ोटो भी लेकर जा सकते हैं। ठीक है, और एडमिट कार्ड दोस्तों आपको ओरिजिनल लेके जाना है, मतलब जो प्रिंट आउट है वह लेके जाना है, और जो आपका आइडेंटिटी कार्ड होगा वह आपका ओरिजिनल फॉर्मेट में आपको लेकर जाना है। एक ब्लैक पेन लेकर जानी है दोस्तों आपको, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं लेकर जाना है। घड़ी, कड़ा ये कुछ भी आपको पहनकर नहीं जाना है। कोई भी ऐसी सामग्री, ब्लूटूथ, मोबाइल इत्यादि आप ना लेकर जाएँ जिसकी वजह से आप लोग टर्मिनेट हो सकते हैं। बहुत बार क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे अभ्यर्थी क्या करते हैं, आजकल हम लोग ब्लूटूथ पहनते हैं तो ब्लूटूथ पहन के ही वो Exam हॉल में क्या होता है कि उनको लेट हो रहा होता है तो ब्लूटूथ पहन के ही बहुत बार अंदर चले जाते हैं, और बहुत सारे केसेस ऐसे हुए भी हैं, फिर उस अभ्यर्थी के ऊपर कार्रवाई होती है। तो इसलिए आप लोग सजग रहें, जो भी ये चीज़ें हैं आपके हाथ में, जैसे घड़ी हो गया, मोबाइल हो गया, कैलकुलेटर हो गया, ये चीज़ें आपको नहीं लेकर जानी है क्योंकि ये चीज़ें प्रतिबंधित हैं। Exam में जाते समय आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, एडमिट कार्ड, आपका वोटर आईडी और साथ में अपनी फ़ोटो आप लेकर के जा सकते हैं। एक एक या दो तीन दोस्तों आप ब्लैक पेन रख लीजिएगा। और मैं आपको यह प्रीफर करूंगा कि आप मोटा वाला ब्लैक पेन यूज़ करें, ठीक है। बॉल पेन यूज़ करना है लेकिन मोटा वाला बॉल पेन, अगर आपका पास मोटा बॉल पेन होगा ना तो मोटे बॉल पेन से जो गोले होते हैं वह जल्दी हो जाते हैं, आपका समय दोस्तों बचेगा। क्योंकि दूसरा जो पेपर है वह तीन घंटे का जरूर है दोस्तों, लेकिन दो सौ नंबर का पेपर है तो काफ़ी लेंथी पेपर आपका वह रहने वाला है, इसलिए मोटा वाला पेन आता है, एक बॉल पेन आता है ब्लैक कलर का, ब्लैक कलर यूज़ करें आप, ब्लू कलर यूज़ करें, तो दो तीन पेन लेकर जाएं आप, उससे आपके गोले जल्दी जल्दी हो जाते हैं, ठीक है। जैसे पतले पेन से आपको बहुत बार गोला करना पड़ता है, तो मोटे पेन से क्या होता है कि आप एक गोला करो फिर हल्का हल्का भर दोगे तो मोटे पेन से वो चीज़ें आपकी सरल हो जाती हैं, ठीक है। दूसरा दोस्तों देखिए आपके दो पेपर हैं, पहला सौ नंबर का है, दूसरा दो सौ नंबर का है। आप दोस्तों देखिए बहुत सारे अभ्यर्थी तो इसी कन्फ्यूजन में रहते हैं कि हम अपने अटैम्प्ट क्या करें, कि हमारे अटैम्प्ट्स क्या होने चाहिए। तो दोस्तों देखिए वो डिपेंड करता है आपके Exam पेपर पे, आपकी तैयारी पे, आपके जो Exam का लेवल आया है वह कैसा है, ठीक है। लेकिन आप लोग ये मान के चलिए क्योंकि सीटों की संख्या कम है तो इसी वजह से आप लोग ये मान के चलिए अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं तो seventy to seventy five percent marks आपके आने चाहिए अगर आपको सेलेक्ट होना है। तो यानी कि तीन सौ में से आप लोग ये मान के चलिए टू ट्वेंटी, टू थर्टी के आसपास में आपको जाना पड़ेगा सेलेक्ट होने के लिए, ठीक है, क्योंकि सीटें कम है और इससे ज़्यादा भी हो सकता है अगर पेपर सरल आया तो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या है ना, ये जो पेपर है दूसरा वाला जीएस का जो दो सौ नंबर का पेपर है ना, उसमें बहुत सारा बहुत सारा लेंथी मतलब आपका सिलेबस दिया गया है, बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो कि मुझे नहीं लगता कि इतने कम समय में किसी भी अभ्यर्थी ने प्रॉपरली तैयार कर लिए होंगे। अपने आप में ही वो बहुत पूरे पूरे बड़े बड़े सब्जेक्ट हैं। तो यहाँ पर आप ये मान के चलिए अगर आप seventy to seventy five percent score करते हैं, यानी कि उसके हिसाब से आपका अटैम्प्ट थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। आप लोग ये मान के चलिए अगर आपको सिलेक्शन लेना है जनरल कैटेगरी में तो दो सौ बीस, दो सौ तीस तो आपके मार्क्स होने ही होने चाहिए, ठीक है। ये आपका एक बेसिक है, बाकी पेपर के लेवल पे डिपेंड करता है। तो आप अपने अटैम्प्ट जो भी क्वेश्चन आपको आएगा उसके हिसाब से रख लीजिएगा कि आपको कितने अटैम्प्ट करने हैं। पहला वाला हिंदी का पेपर दोस्तों, हिंदी नॉर्मली सभी की सही होती है, तो हिंदी वाला आपका सौ नंबर का पेपर है, तो आप उसके हिसाब से अपने प्रिपरेशन को कर सकते हैं। हिंदी में मैक्सिमम अटैम्प्ट की आप कोशिश कीजिएगा, क्योंकि हिंदी आपका क्या है ना मार्क्स गेनिंग जो सब्जेक्ट है दोस्तों। अगर आपने हिंदी में मार्क्स खींच लेना और जीएस में थोड़ा सा आपका लो भी रहा तब भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अगर आप हिंदी में सौ में से अस्सी पिचासी नंबर खींच लेते हैं, जो कि आप खींच लेंगे क्योंकि सिलेबस हिंदी का बहुत छोटा है, कॉम्पैक्ट सिलेबस है, अगर आप लोगों ने अच्छे तरीके से पढ़ा होगा तो हिंदी में सौ में से आप पिचासी नंबर खींच सकते हैं। और दूसरा जो जीएस वाला पेपर है उसमें आप 200 में से 150, 140 भी लाएंगे तो भी आपका फिर वहाँ पर काम हो जाता है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आप लोग अपने अटैम्प्ट रख लीजिएगा, यानी कि आप ये मान के चलिए अगर आप जनरल कैटेगरी में है तो 70 प्लस आपका स्कोर रहने की आपको कोशिश करनी है, ठीक है। जो भी आपका 300 में से 70 परसेंट जो भी हो रहा है 215, 220 के आसपास I think, इसके ऊपर आपको स्कोर रखने की अपनी कोशिश करनी है। और दूसरी चीज़ दोस्तों, सबसे पहले मैं जो हमेशा कहता हूँ, बहुत सारे अभ्यर्थी हर बार वो गलती करके आते हैं, O M R sheet. O M R sheet को बिल्कुल ध्यानपूर्वक भरना है, कोई भी गलती नहीं करनी है।
वाइटनर यूज़ नहीं करना है, ब्लेड यूज़ नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। अपना नाम लिखना होगा, पिताजी का नाम, roll number, date of birth, जो भी लिखना है आपको बिल्कुल सही लिखना है और गोले भी नीचे बिल्कुल सही करने हैं। और एक और चीज़ मैं आपको दोस्तों बता दूँ, एग्जाम पेपर सेट आता है आपका, ए सेट है, बी सेट है, सी सेट है, डी सेट है, वह आपको बिल्कुल सही भरना है। बहुत सारे अभ्यर्थी इसमें गलतियां करते हैं दोस्तों। वो लोग क्या होता है, एग्जाम सेट उनका और होता है, वो कुछ और भर के आ जाते हैं, या फिर वो लोग क्या करते हैं, गलती से किसी दूसरे सेट पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। आपको अपनी जो भी डिटेल है ओ एम आर सीट में, भले ही वो पहला पेपर हो या दूसरा पेपर हो, क्योंकि उसमें दोस्तों अगर आपने ओ एम आर गलत भर दी ना तो कोई भी आयोग फिर उसमें कुछ भी नहीं कर सकता, कोई भी एक्शन नहीं लेता है। बहुत बार बहुत सारे अभ्यर्थियों के इस वजह से सिलेक्शन भी रुके हैं, क्योंकि उन्होंने ओ एम आर सीट ही नहीं भरी। आंसर की के हिसाब से उनके जो नंबर हैं वो सेवेंटी फाइव एट्टी सिलेक्शन में आ रहे थे, लेकिन उन्होंने क्या किया, आंसर सीट नहीं भरी और उस कंडीशन में वो कोर्ट गए, कोर्ट जाकर भी उनको कोई फ़ायदा नहीं मिला क्योंकि वो आपका एरर है। तो इसलिए ओ एम आर सीट आपको बहुत ध्यानपूर्वक भरनी है, उसकी डिटेल्स भी, पेपर सेट भी, और आपको अपने साइन भी उसमें ज़रूर करने हैं। अगर आपने उन्हें वो बहुत बार क्या होता है ना कि हम लोग तो चेक करते हैं, एग्जामिनर भी चेक करता है, तो एग्जामिनर क्या करते हैं, जल्दी जल्दी में वो चेक नहीं करते हैं, ऐसे ही साइन करके चले जाते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि आपको वो सारी चीज़ें भी चेक करनी है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों जब भी आप गोले करें, आपको मैं बता दूं क्योंकि सौ नंबर का आपका पहला पेपर है, दो सौ नंबर का दूसरा पेपर है, हाई स्कोरिंग दोस्तों आपका पेपर रहने वाला है, तीन सौ नंबर का है, तो गलतियों के चांसेज बढ़ जाते हैं। तो आप कोशिश ये करें कि जब भी आप गोले करें ना, बिल्कुल ध्यानपूर्वक करें। बहुत बार क्या होता है, तीसरे का गोला चौथे में, चौथे का पाँचवें में, इस टाइप से हो जाता है। तो वहाँ पर आपका वो जो प्रश्न आता है आपको, वो तो आपका गलत हो ही हो गया, उसके साथ में आपकी माइनस मार्किंग भी होती है, पॉइंट टू फाइव नंबर आपको ज़्यादा जाता है। बहुत सारे अभ्यर्थियों की क्या आदत होती है कि वो पहले पेपर में टिक करते हैं, जैसे सौ पेपर हुए, जो जो क्वेश्चन आया उन्होंने पेपर में टिक किया, फिर पेपर के हिसाब से वो लोग गोले करते हैं एक साथ। तो उसमें क्या होता है दोस्तों, ए बी सी, हम इस हिसाब से गोले करते हैं। बहुत सारे अभ्यर्थियों ने ऐसा भी किया हुआ है, जैसे आपने पेपर में टिक किया ए बी सी डी, इस हिसाब से आपने टिक कर लिया, ठीक है, पेपर में, उसके हिसाब से आप गोले भर रहे हैं ए बी सी डी। उसमें क्या होता है, बहुत बार अभ्यर्थी क्या करता है, क्वेश्चन नंबर नहीं पढ़ता, ना ओ एम आर का ना उसका, तो उसकी वजह से क्या होता है दोस्तों, मिसमैच होता है, ठीक है। मेरे साथ ये खुद चीज़ हुई है एक बार, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जब लेंथी पेपर होता है, बड़ा पेपर होता है, जब आपको कम समय मिलता है दोस्तों, तो वहाँ पर यह चीज़ें होती हैं कि अभ्यर्थी क्या करता है, आपके आंसर टिक कर देता है और फिर क्या करता है, आंसर के हिसाब से अपने गोले टिक करता है। अब क्या होता है, अगर आप, आपका उसमें से एक भी सीक्वेंस गलत हो गया तो आपके वो सारे क्वेश्चन गए, ठीक है। मेरा एक, एक बार मेरे साथ खुद ऐसा हुआ है, दस नंबर का मुझे नुकसान हुआ था लोअर पीसीएस प्री Exam में, मुझे अभी भी याद है। हालांकि उसके बाद मेरा उसमें सिलेक्शन हो गया था उतना, लेकिन जो क्वेश्चन मुझे आते थे ना, वो जो दस क्वेश्चन थे सिक्वेंसली मुझे आते थे और उस दस में से मेरे सात क्वेश्चन गलत हो गए थे, गलत गोले करने की वजह से। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और जो छोटी मोटी गलतियाँ होती हैं हमेशा होती हैं, ठीक है। मैं मैंने जितने भी Exam दिए, मैं हमेशा से करता था कि एक क्वेश्चन मेरा हमेशा ऐसा होता था कि जो मैं गलत गोला करता था। तो ये गलतियां आपको करने से बचनी है, क्योंकि फिर उसका कोई सॉल्यूशन नहीं होता, वो पॉइंट टू फाइव नंबर खा के जाता है, ठीक है। तो अगर आप लास्ट बॉर्डर पे हैं, एक तो ऐसा होता है कि आपका सिलेक्शन हो जाता है, आपके बहुत नंबर आ रहे हैं तो आप तो निकल जाता है, फिर बुरा नहीं लगता। लेकिन जब उस क्वेश्चन की वजह से आपका सिलेक्शन रुकता है तो वहाँ पर बहुत बुरा लगता है। तो आपको ये चीज़ भी स्पेशली ध्यान देनी है दोस्तों। बाकी बिल्कुल आप रिलैक्स होकर पेपर देने चाहिए, शाम को अपनी नींद पूरी कीजिए, कल Exam पेपर में जाइए, अगर आपने मेहनत करी है तो जरूर निकलेगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ मैं कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर लास्ट टाइम पे आपको रिवीजन करना है उत्तराखंड का और हिंदी का, तो मेरे हमारे चैनल पे आपको पोस्टमार्टम क्लासेज मिल जाएगी, मैराथन क्लासेज है, पूरी परीक्षा वाणी मैंने कराई हुई है, अजय रावत जी की ऑनलाइन क्लासेज हैं। अभी हाल फिलहाल मैंने जियोग्राफी, पॉलिटी और आज आपका एक नदी तंत्र वाला पार्ट है, वह वीडियो भी मैं डाल दूंगा, जो कि एक मैराथन क्लास है, पूरी कंबाइंड क्लास है दोस्तों, एक बारह घंटे की, एक आठ घंटे की है, पाँच घंटे की है, उसको टू एक्स स्पीड में कीजिए, उसको देख लीजिए। करंट अफेयर को अच्छा कर लीजिए, करंट अफेयर आज पढ़ लीजिए दोस्तों, क्योंकि कल आपके करंट अफेयर बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं, उत्तराखंड के भी और नेशनल इंटरनेशनल भी, उसके भी मैंने मर्ज करके आप लोगों को वीडियो दे दी है, तो वो वीडियो आप जरूर देख लें, या आपके पास में नोट्स हैं तो आप उनसे पढ़ें, ठीक है। अभी लास्ट टाइम पे क्या है, आप करंट अफेयर पर ज़्यादा फोकस करें। और देखो ऐसा है ना कि अगर आपने साल भर पढ़ा हुआ है या आपने जब से फॉर्म नोटिफिकेशन निकला तब से पढ़ा हुआ है तो ठीक है, वरना एक दिन पढ़ के वैसे भी क्या हो जा रहा है, फिर तो बिल्कुल रिलैक्स होकर पेपर देने चाहिए, एक्सपीरियंस लीजिए। बाकी बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी होते हैं कि जिनका एग्जाम पेपर होता है वह पेपर देने नहीं जाते हैं, लेकिन मेरा दोस्तों हमेशा से ये मानना है कि आपको एग्जाम दे, पेपर देने जाना चाहिए। उससे आपको क्या होता है, एक तो आपको अपना लेवल पता चलेगा कि आप कहाँ पर एग्जिस्ट कर रहे हैं, दूसरा क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस होगी, आपको रियल टाइम एक्सपीरियंस पता चलेगा कि एग्जाम हॉल में जाके एक्चुअलिटी में होता क्या है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कैसे प्रोसेस होती है। और तीसरा ये होता है दोस्तों कि आप लोगों को मोटिवेशन भी मिलता है। बहुत बार क्या होता है, उससे एक मोटिवेशन भी आता है अंदर से कि यार हाँ, कि मेरे बिना पढ़े इतने नंबर आ गए तो मेरे तो पढ़ के तो मैं टॉप मार दूंगा। तो ये चीज़ें होती हैं, तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि आपको पेपर देने जाना चाहिए जितना पेपर है। और जिन भी अभ्यर्थियों ने सीरियसली तैयारी करी है दोस्तों, निश्चित ही आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अभ्यर्थी तैयारी बहुत सारे अभ्यर्थी करते हैं, बहुत मेहनत भी करते हैं, लेकिन हमेशा से क्या होता है कि आपके सीटें लिमिटेड होती हैं, ठीक है। तो लिमिटेड सीटें हैं तो आपको नहीं सोचना है कि यार मेरा होना ही होना है। देखो हो या ना हो उससे मतलब नहीं है। अगर आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, आपने अपना बेस्ट दिया है, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आज नहीं तो कल आपका पढ़ा हुआ काम आएगा, लेकिन कल एग्जाम हॉल में आपको ध्यानपूर्वक सभी चीज़ें करनी है, दिमाग को बिल्कुल स्थिर रखना है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ने हैं। प्रश्न क्या होता है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा सुमेलित है। कभी कभार हम जल्दीबाजी में सीधे हमारा फ्लो फ्लो चल रहा होता है, फ्लो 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 में हम आंसर करते हैं, लेकिन क्या होता है बहुत सारे क्वेश्चंस को गलत हो जाते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना है आपको, प्रश्न आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और प्रश्न के बाद में जो चार ऑप्शन होते हैं वह भी आपको ध्यानपूर्वक पढ़ने हैं, क्योंकि उन्हीं चार ऑप्शन से आपका फ्यूचर डिसाइड होना है। बहुत बार दोस्तों क्या होता है ना, हम लोग या मैक्सिमम अमूमन सभी अभ्यर्थी ये गलतियां करते हैं कि उन्होंने प्रश्न पढ़ा, निम्नलिखित में से क्या ये है, पूरा भी नहीं पढ़ते, क्या नहीं है लिखा होगा तो क्या है लिख देंगे, एक आंसर उनको आता होगा सही है, अब उसमें क्या नहीं है आंसर था वो घर आके पता चलता है कि नहीं का अर्थ क्या है। कभी प्रश्न होता है कि कौन सा सुमेलित है, बहुत सारे अभ्यर्थी उसको सुमेलित नहीं है पढ़ देते हैं, क्योंकि हमारा दिमाग क्या होता है ना, कभी कभार आप लोगों ने, बहुत लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा, दिमाग सेट हो जाता है, वो प्रश्न में है लिखा होगा लेकिन हमारा नहीं है हो जाएगा, नहीं है होगा तो प्रश्न में है हो जाएगा। तो ये गलतियां करने से बचनी है एग्जाम हॉल में। जो प्रश्न आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है, चारों ऑप्शंस पढ़ने हैं, चारों ऑप्शंस में से जो भी आपको बेस्ट ऑप्शन लगता है वह सही करना होता है। बहुत बार क्या होता है एक ही प्रश्न के दो उत्तर भी होते हैं, लेकिन वहां पर जो बेस्ट आंसर होगा वो आपको दोस्तों चूज करना है। प्रश्न आपको ध्यान से पढ़ना है, ओएमआर सीट आपको ध्यान से पढ़नी है। बाकी दोस्तों बिल्कुल टेंशन फ्री होकर आप लोग पेपर देने चाहिए। आप लोगों ने अच्छी खासी तैयारी करी हुई है, मेहनत करी हुई है, तो आप लोगों का सिलेक्शन जरूर होगा। और अभी सत्रह तारीख को फिर आपका आर ओ आर ओ का एग्जाम पेपर भी है, उसके लिए भी आपको All The Best, ठीक है। और उसके साथ ही मैं फिर आपका इकतीस तारीख को यानी कि थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर जिस दिन सब पार्टी करते हैं उस दिन आप लोगों का Exam है वीपीडीओ और जो स्नातक स्तरीय परीक्षा आई हुई है यूके ट्रिपल सी का उसका। तो आप सभी लोगों को Exam की दोस्तों हार्दिक शुभकामनाएं। बिल्कुल रिलैक्स होकर जाइए, लास्ट टाइम पे थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिए, आज आराम से रात को चैन की नींद लीजिए और कल सुबह अपना पेपर दीजिए और admit card, identity card, pen ये जरूर लेकर जाएं और पेपर को अटैम्प्ट करते समय कोई भी ऐसी गलतियां ना करें जिसका खामियाजा आपको भविष्य में भुगतना पड़े। So thank you friends, thanks for watching this video. बाकी All The Best आप सभी लोगों को, धन्यवाद।